सिर्फ एक गाड़ी होना ही काफ़ी नहीं है, गाड़ी चलाने के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चाहिए, वो क्या है? You guessed it, fuel. इसी तरीके से COLD EMAIL टूल और ईमेल्स होने से कुछ नहीं होता, आपको ये चीज़ चाहिए जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, ताकि आप सक्सेसफुली महीने के तीस से ज़्यादा क्लाइंट लेके आ सकें। COLD emails भेजने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उसे हम कहते हैं LEADS. जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में भी बताया था कि LEADS क्या होता है। LEADS आपके प्रोस्पेक्ट या फिर जो कहें आइडियल क्लाइंट, उसका नाम, email, company website, company name वगैरह वगैरह जैसी डिटेल्स को हम LEADS कहते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उसमें उस बंदे का नाम और फर्स्ट फर्स्ट नेम और ईमेल तो होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ईमेल नहीं होगा तो आप ईमेल कैसे भेजोगे। तो जिस तरह एक गाड़ी को चलाने के लिए हमें फ्यूल चाहिए होता है, उसी तरीके से हमें COLD emails भेजने के लिए LEADS चाहिए होती है, वरना ईमेल किसको ही भेजोगे। LEADS होगी तो ही COLD EMAIL होंगे, और जब COLD EMAIL जाएंगे तो ही क्लाइंट आपके पास आएंगे। और जितने ज़्यादा LEADS उतने ज़्यादा COLD EMAIL भेजोगे और उतने ज़्यादा ही क्लाइंट्स लाने की संभावना आपकी बढ़ जाएगी। तो यह है मेरे FREE COLD EMAIL सीरीज़ का पार्ट थ्री, और इस वीडियो में एग्जैक्टली हम सीखेंगे कि हमें LEADS कैसे निकालनी है, एक नहीं दो नहीं बल्कि पाँच हज़ार दस हज़ार LEADS हम कैसे निकाल सकते हैं, वो कौन-कौन से तरीके हैं जिससे हम लीड निकालते हैं, कौन-कौन से क्रिएटिव तरीके हैं जो पूरी दुनिया यूज़ नहीं कर रही, बट मैं आपको एग्जैक्टली सिखाऊंगा। और मैं नहीं, मेरे साथ प्रतीक और चेतन भी आपको सिखाएंगे उनके लीड निकालने के तरीके। तो मेरे तरीके अलग हैं, उन दोनों के तरीके अलग हैं, तो टोटल तीन लोग आपको सिखाएंगे कैसे आपको LEADS निकालनी है। और साथ ही साथ आप चाहे आपके पास इन्वेस्ट करने को पैसा हो या ना हो, हम आपको फ्री मेथड भी बताएंगे कि फ्री में कैसे LEADS निकाल सकते हैं, एंड साथ साथ पेड मेथड भी बताएंगे जिससे आप टाइम सेव कर सकते हो। फ्री मेथड में टाइम लगता है, पेड मेथड में टाइम नहीं लगता, पैसा लगता है। तो ये वीडियो बहुत ही पावर पैक्ड होगी, तो अपनी पेन पेपर निकाल लो, कॉपी निकाल लो और सब कुछ नोट करना शुरू करो। तो सबसे पहले स्टार्ट मैं करूंगा, then Prateek and then Chetan. सबसे पहले identifying your target audience, because leads तो आप निकाल ही लोगे, हम आपको सिखा ही देंगे हम तीनों मिलके, बट अगर आपको यही नहीं पता कि आपकी आइडियल ऑडियंस क्या है, आइडियल टारगेट क्या है, किसको आप टारगेट करना चाहते हो, किसकी LEADS आपको निकालनी है, तो आप कोई सी भी लीड निकालोगे, उसको कोई सा भी ईमेल भेज दोगे, काम नहीं करेगा। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि आपका कस्टमर कौन है। तो एग्जैक्टली हमें ये सबसे पहले पता होना चाहिए इस चीज़ में कि हमारी नीश क्या है। तो नीश हमें डिसाइड करनी पड़ती है ताकि हम उस नीश को टारगेट कर सकें और उस नीश की LEADS निकाल सकें, चाहे हम फ्री टूल से निकालें, फ्री तरीके से निकालें या पेड मेथड से निकालें। तो सबसे पहले तो आपको अपने आइडियल क्लाइंट की नीश या इंडस्ट्री पता होनी चाहिए। अब बहुत सारी नीश है, जैसे रियल स्टेट हो गई, डेंटिस्ट हो गए, प्लास्टिक सर्जन हो गए, स्किन क्लिनिक्स हो गई, प्लम्बर्स हो गए, रूफिंग हो गए, सोलर हो गए, बहुत सारे ऐसे LEADS हम निकाल सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट नीशेस की। तो आपको एक सबसे पहले तो एक नीश सिलेक्ट करनी है। आपको स्क्रीन पे बहुत सारे एग्जाम्पल दिख जाएंगे कि कौन-कौन सी हाई पेइंग नीश है, इनमें से आप कोई भी नीश सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें भी आपको सर्विस प्रोवाइड करनी है, चाहे आपकी कोई भी सर्विस हो। Web design, video editing, SEO, ads, आप कुछ भी काम करते हो, आप इनमें से कोई भी एक अच्छी हाई पेइंग नीश को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब नीश सिलेक्ट करने के आपके कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है नीश सिलेक्ट करते वक्त। वो है कि नंबर वन नीश जो होनी चाहिए आपकी, वो हाई पेइंग नीश होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ऐसे लोगों को टारगेट कर रहे हो जिनके पास पैसा ही नहीं है आपको देने के लिए। तो सबसे पहले हाई पेइंग नीश होनी चाहिए। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा लिंक्डइन पे, वो क्या करते हैं, रिज्यूमे बिल्डिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो यार एक बात बताओ, जो बंदा जॉब ढूंढ रहा है, जिसके पास पैसे नहीं है, वो कैसे आपको पैसे दे सकता है रिज्यूमे बनाने के। तो ये एक बहुत ही बेकार नीश का एग्जाम्पल है। एंड दूसरी बात हो गई लोकल रेस्टोरेंट्स। तो जो लोकल रेस्टोरेंट्स होते हैं वो यूजुअली अपने जो लोकल एरिया में जो ट्रैफिक होता है उसके ऊपर रिलाई करते हैं, तो वो अपना रेस्टोरेंट ऐसी जगह खोलते हैं जहाँ पे लोगों का आना जाना रहता है। तो अब अगर आप उनको बोलोगे कि मैं आपके रेस्टोरेंट का ऐड चलाऊंगा या वेबसाइट बनाऊंगा जिससे आपके पास और क्लाइंट आएंगे, वो आपको मना कर देंगे, बोलेंगे हमारा सारा ट्रैफिक रोड से आता है, रोड पे जो लोग होते हैं वो हमारे रेस्टोरेंट में आते हैं, हमें ऑनलाइन से कोई मतलब ही नहीं है। तो सबसे पहले तो नीश में आपको ऐसी नीश ही सिलेक्ट करनी है जो हाई पेइंग हो और जिनको एक्चुअली में सर्विस चाहिए, जिनको इंटरनेट, जो इंटरनेट के थ्रू सेल कर सके और इंटरनेट से क्लाइंट लाने में उनकी हेल्प हो सके। जिनको इंटरनेट या ऑनलाइन वर्ल्ड से कोई मतलब नहीं है तो उनके साथ काम करने का कोई फ़ायदा नहीं है। फिर नंबर टू आपको क्राइटेरिया जिसका आपको ध्यान रखना है वो है ईजी अवेलेबिलिटी। तो ये जो नीश है जिसको भी आप सिलेक्ट करोगे इसके क्लाइंट्स आपको ईजिली मिलते हैं या नहीं, चाहे वो फ्री टूल्स हो, फ्री तरीके हो, उसके थ्रू आपको क्लाइंट मिल रहे हैं नहीं, या फिर आप पेड टूल्स का यूज़ कर रहे हो उसके अंदर आप फिल्टर्स लगा के क्लाइंट्स ढूंढ पा रहे हो या नहीं। आपको ये भी ध्यान में रखना है कि आपके जो क्लाइंट्स हैं वो ईजिली आपको मिल जाएँ। नंबर तीन, ईजी टू टारगेट हो, ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि उनको जो टारगेट करना है, सेल करना है वो थोड़ा ईजी होना चाहिए, उनको इंटरेस्ट होना चाहिए ऑनलाइन अपने लिए ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने में या फिर अपने लिए काम और लेके आने में, ताकि आप उनकी हेल्प कर सको। अगर उन्हें ऑनलाइन काम करवाने में या ऑनलाइन सर्विस की ज़रूरत नहीं है तो आप कुछ भी कर लो, वो कन्वर्ट नहीं होंगे। ऐसी नीश को आपको टारगेट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। और चौथी चीज़ है स्केलेबिलिटी, कि ऐसा ना हो कि वो नीश इतनी स्मॉल है कि आप उसमें लिमिटेड LEADS ही निकाल पाओ और उसके बाद क्या है कि आपकी LEADS ही खत्म हो गई, अब आप पे क्लाइंट ही नहीं है या LEADS ही नहीं है कि आप ईमेल कर सको। तो ऐसा आपको नीश सिलेक्ट करना है कि जो स्केलेबल हो, जिसमें बहुत सारा आपके पास डेटा मिल सके, बहुत सारे लोग अवेलेबल हों। नीश बहुत छोटी नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी ब्रॉड होनी चाहिए ताकि आपके पास कभी भी क्लाइंट्स की कमी ना हो। तो स्केलेबिलिटी भी यहाँ पे मैटर करता है। नाउ अब हम इसी के अंदर आ जाते हैं, टारगेटेड ऑडियंस को आइडेंटिफाई के अंदर हमारा सेकंड चीज़ आता है आइडियल क्लाइंट प्रोफाइल। तो आपको नीश पता चल गई किस इंडस्ट्री में आपको जाना है। अब इस इंडस्ट्री में जो लोग होते हैं उनको, उनमें से किस लोगों को टारगेट करना है, तो मैं आपको लिस्ट दे दूंगा कि आपको इन इन चीज़ों को टार-, इन इन लोगों को आप टारगेट कर सकते हो। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप इसमें से टारगेट कर सकते हो सीईओ को, फाउंडर्स को, सीएमओ मतलब chief marketing officer, marketing manager, VP of sales, sales directors, head of sales और रिलेशनशिप मैनेजर या ग्रोथ मैनेजर्स। तो बेसिकली ये सब इन लोगों को टारगेट करना इसीलिए इंपॉर्टेंट है because ये किसी भी कंपनी में डिसीजन मेकर्स होते हैं, यही डिसीजन लेते हैं कि हमें क्या करना है कंपनी की ग्रोथ के लिए। तो ये लोग ही आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि कंपनी का पैसा कहाँ लगाना है, कैसे ग्रोथ होगी, ये सारा डिसीजन यही लोग लेते हैं। तो इसीलिए आपको इन लोगों को ही, इन लोगों को ही ढूंढना है, इन लोगों की ईमेल्स ही ढूंढनी है किसी भी कंपनी के अंदर, ताकि आप इनको COLD EMAIL कर सको और उस कंपनी के लिए आप काम कर सको। तो चलो अब हम आ जाते हैं अपने इस पॉइंट पे, how to find lead, जो कि सबसे एक्साइटिंग है और मैं इसमें आपको बताऊंगा कि कैसे आप LEADS ढूंढ सकते हो। तो जो LEADS हैं वो आप ऑलरेडी जान चुके हो कि आपके बिजनेस का लाइफ ब्लड है, आपके COLD emails का लाइफ ब्लड है। LEADS नहीं तो ईमेल्स नहीं, ईमेल्स नहीं तो क्लाइंट्स नहीं। तो LEADS निकालने के ऑब्वियसली बहुत सारे तरीके हैं, फ्री हैं, पेड हैं, क्रिएटिव तरीके भी हैं जो कोई दुनिया में यूज़ नहीं कर रहा है। और इन तीनों में फ़र्क किया जाता है कि जो फ्री मेथड है उसमें क्या है कि बहुत सारा टाइम कंज्यूम होता है, आपको बैठ के मैन्युअली घंटों घंटों काम करना होता है।
और सबसे ज़्यादा बुरा तो ये लगता है कि बहुत ही बोरिंग काम है। बट क्या करें, जब कोई स्टार्ट कर रहा हो LEAD GENERATION या फिर अपनी एजेंसी स्टार्ट कर रहा हो और पैसा इन्वेस्ट करने को पैसा ना हो, तो आपको फ्री मेथड ही यूज़ करना चाहिए। ऑलमोस्ट सभी जो बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं वो फ्री से ही, फ्री मेथड से ही स्टार्ट करते हैं and once they start getting money they invest in paid methods. But हाँ, अगर आपके पास पैसा इन्वेस्ट करने को पैसा है तो डेफिनेटली मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पेड मेथड्स को यूज़ करें, क्योंकि पेड मेथड्स में क्या होता है कि पेड मेथड्स में आपको पैसे खर्च करने होते हैं, टूल्स आपको LEADS निकाल के देता है, तो आपका टाइम भी सेव हो जाता है, आपकी मेहनत भी सेव हो जाती है और आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दे सकते हैं ईमेल्स भेजने में, क्लाइंट से कॉल लेने में, मीटिंग बुक करने में और पैसे कमाने में या फिर पैसे गिनने में। तो it's like एक रुपये खर्च करके आप पाँच रुपये बना रहे हो, तो जब आपके इन्वेस्टमेंट के पैसे हो तो डेफिनेटली आप इसको ट्राई करें पेड मेथड्स को। उसके अलावा जो क्रिएटिव तरीके हैं वो ऐसे हैं कि यहाँ पे आपको अपवर्क फाइवर पे बहुत सारे लिस्ट बिल्डर्स मिल जाएंगे जो आपको लिस्ट बना के दे देंगे। आप एग्जैक्टली उनको बताओ कि उन, आपका आइडियल क्लाइंट कौन है और वो बैठ के आपको कुछ रुपयों में, कुछ डॉलर्स में आपको पूरी लिस्ट जनरेट करके दे देंगे। अब वो भी क्या करते हैं, वो मैन्युअली बैठ के काम करते हैं, वो टूल्स वगैरह का यूज़ करते हैं बट उतना नहीं करते, जैसे डेटाबेस वगैरह को नहीं यूज़ करते, वो प्रॉपर बैठ के खुद ही जाके लाइक घंटे घंटे लगा के एक एक बंदे की ईमेल और सोशल मीडिया निकाल के आपको देते हैं। तो अगर आपको बहुत ही आपकी जो नीश है, जो आपका टारगेट क्लाइंट्स हैं, वो बहुत ही नीश स्पेसिफिक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है उन्हें ढूंढना, तो उसके लिए आपको, आप इन लोगों को हायर कर सकते हैं। आपके लिए एक एक्सेल शीट बना के दे देंगे जिसमें आपकी LEADS होंगी एंड आप then उसे COLD EMAIL कर सकते हैं। वरना अगर आप एक बार को अगर खुद ही सीख गए कि आपको कैसे LEADS निकालना है और आपके पास क्लाइंट आने लग गए, तो आप एक फुल टाइम बंदे को भी हायर कर सकते हैं जो आपके लिए फुल टाइम या पार्ट टाइम जैसा भी आपको सही लगे, वो उसका काम यही होगा कि वो दिन भर बैठ के आपके लिए LEADS निकाल के लाए। ऐसा पास में मैंने भी किया था अपने बिजनेस के लिए COLD EMAILS करने के लिए, और ऐसा आप भी कर सकते हैं। तो जितनी आपके कंट्री में जो भी है आपका जितना सैलरी होता है आप उस हिसाब से पे कर सकते हो, दस हज़ार पंद्रह हज़ार जो भी आपकी श्रद्धा हो उस बंदे को पे कर सकते हो। और जितने घंटे आप काम कराते हो, लाइक आठ घंटे एक स्टैंडर्ड जो भी होता है, तो उतने घंटे में आप पर डे के उससे पाँच सौ लीड छः सौ लीड निकलवा सकते हो। अगर आपको हाइपर स्पेसिफिक टारगेट करना है किसी इंसान को, किसी आइडियल क्लाइंट को, तो वो आपके लिए हाइपर टारगेटेड LEADS निकाल के लेके आ सकता है, बशर्ते आपको उसको ट्रेन करना पड़ेगा अगर वो अनट्रेंड है। बाकी ट्रेंड लोग तो फिर आपको अपवर्क फाइवर पे ही मिलेंगे और वो आपको ऐसे जॉब के टाइप में नहीं मिल पाएंगे आपको, तो आपको किसी फ्रेशर बंदे को हायर करना पड़ेगा एंड then आप उसे बोल सकते हैं कि मैं आप LEAD GENERATION सिखाऊंगा और आप उन्हें सिखा के उनको ट्रेन करके एंड उनसे LEADS निकलवा सकते हैं और मंथली पेमेंट कर सकते हैं। तो वो कौन से फ्री और पेड तरीके हैं जिससे हम LEADS निकालते हैं? तो सबसे पहले मैं फ्री तरीकों की बात करूं तो बहुत सारे तरीके हैं, अगर आप देख सकते हैं। मैं हर एक जो भी तरीके बताऊंगा उसको बाद में, अ, तीस सेकंड या पंद्रह सेकंड जो भी है मैं आपको फटाफट दिखा भी दूंगा कि कैसे ये काम करता है। तो फ्री तरीके में तो एक आ जाता है कि गूगल मैप्स के थ्रू आप अपनी LEADS निकाल सकते हैं। उसके अलावा गूगल मैप से LEADS निकालने के अलावा आप गूगल सर्च के थ्रू भी आप LEADS निकाल सकते हैं। एंड then और भी तरीके हैं, जैसे बहुत सारे फ्री के, अ, स्क्रेपिंग प्लगइन्स होते हैं जिसकी मदद से आप गूगल को स्क्रेप कर सकते हो और गूगल मैप्स को भी स्क्रेप कर सकते हो। उसके अलावा फेसबुक पेजेस होते हैं, जि-, जितने भी बिजनेसेस हैं उनका फेसबुक पेज होता है, उनकी ईमेल आपको उनके फेसबुक पेज पे मिल जाएगी, वहाँ से आप निकाल सकते हैं।
इसके अलावा अगर आप रियल स्टेट के लोगों को सर्व करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको ज़िलो मिल जाता है और रियल्टर डॉट कॉम पे आप जा सकते हैं। यहाँ पे जाके आपको रियल स्टेट एजेंट्स की वेबसाइट मिल जाएगी और वेबसाइट से आप लीड निकाल सकते हैं, उनका सोशल मीडिया भी निकाल सकते हैं। उसके अलावा आपकी जो लिस्टिंग वेबसाइट होगी जैसे येल्प हो गया एंड येलो पेजेस हो गया, यहाँ पे भी आप जा सकते हैं और यहाँ पे भी जाके आप लीड स्क्रेप कर सकते हैं। और लास्टली अगर आप वीडियो एडिटर हैं या शॉर्ट्स क्रिएट करते हैं, यूट्यूब रील्स वगैरह ये सारी चीज़ें, तो आप यूट्यूब पे भी जा सकते हैं और यूट्यूब पे कैसे ईमेल निकालना वो तो आपको पता ही होगा। बाकी उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप लिंक्डइन पे जा सकते हैं और लिंक्डइन पे जाके अपने टारगेट ऑडियंस को सर्च मार सकते हैं फिल्टर वगैरह लगा के। और उसके बाद बहुत सारे ऐसे एक्सटेंशन आते हैं जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं और इन इन एक्सटेंशन में आपको पचास पचास क्रेडिट हर महीने मिल जाते हैं। तो ऐसे आपको दस एक्सटेंशन मिल जाएंगे, जैसे ईवा बूट हो गया, स्केल लिस्ट हो गया, कॉन्टैक्ट आउट हो गया, ये सारे एक्सटेंशन आप इंस्टॉल कर सकते हो एंड हर एक एक्सटेंशन से आप पचास पचास लो लोगों की ईमेल या लीड स्क्रेप कर सकते हो, निकाल सकते हो। लिंक्डइन से डायरेक्टली ईमेल निकाल के आप एक टूल से आप पचास ईमेल निकाल सकते हो। तो ऐसे दस टूल आपको और मिल जाएंगे। आपको सिर्फ चैट जीपीटी में जाना है और लिखना है कि suggest me tools like these tools, ठीक है। और आपको दस ऐसे टूल और मिल जाएंगे, ऐसी वेबसाइट और मिल जाएगी, उन सबको इंस्टॉल कर लो। तो <laughs> पचास लीड अगर आप एक एक्सटेंशन से निकाल रहे हो तो दस एक्सटेंशन से आप महीने के पाँच सौ लीड तो आप लिंक्डइन के थ्रू आराम से निकाल ही लोगे। सो इससे मुझे एक कोट याद आता है, you don't need resources, you need to be resourceful. बाकी अगर आपको इनमें से कोई भी एक्सटेंशन पसंद आए तो आप उसका पेड प्लान भी ले सकते हो, तो आपकी सारी झंझट ही खत्म हो जाएगी। उसके अलावा एक मेरे पास बहुत अच्छी चीज़ है कि मैं आपको नीचे लिंक में रिसोर्सेज फाइल, रिसोर्स फाइल मिल जाएगी, जिसके अंदर मैं आपको दो ऐसी लिंक्स दूंगा जिसके अंदर आपको एक में आठ एट मिलियन LEADS मिल जाएंगी। आपको बस सॉर्ट आउट करना है, उसे ईमेल वेरीफायर में जाके ईमेल्स को वेरीफाई करना है और ईमेल करना शुरू कर देना है। उसमें आपको जाके फिल्टर लगाने हैं जिसमें आप सीईओ, फाउंडर या रियल एस्टेट कुछ भी आप डाल सकते हो, आपको हर तरह की उसके अंदर LEADS मिल जाएगी। वो मैं आपको रिसोर्स में रिसोर्स फाइल में आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको दे दूंगा। एट मिलियन आपको LEADS मिल जाएगी जो कि सारी Instagram से स्क्रेप करी हुई है। उसके साथ साथ मैं आपको दे दूंगा पचास हज़ार बी टू बी LEADS की लिस्ट, वो भी आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं, निकाल के आप ईमेल करना शुरू कर सकते हैं। बाकी आपको एक चीज़ तो करनी पड़ेगी, आपको कोई भी ईमेल वेरीफाई वेरीफायर वाले प्लगइन्स को यूज़ करके आपको इनकी ईमेल वेरीफाई करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर ईमेल वेरीफाइड नहीं होगी और ईमेल आपके बाउंस होने लगे तो आपका ईमेल स्पैम में जाने लग जाएगा। तो उस चीज़ से बचने के लिए आपको ईमेल वेरिफिकेशन तो करना पड़ेगा इन सबका। तो इस लिस्ट में से आप जो भी जिनको भी टारगेट करोगे उन सबको आप इन ईमेल वेरीफायर टूल के अंदर जाके वेरीफाई करोगे और जो भी वेरीफाइड ईमेल्स होंगी, जो प्रॉपरली वर्किंग ईमेल होगी, आप उनको यूज़ करोगे ईमेल भेजने के लिए। तो आपको स्क्रीन पर लिस्ट मिल जाएगी ईमेल वेरिफिकेशन टूल्स की, आप इनमें से कोई भी टूल को यूज़ कर सकते हैं। नाउ हम अगर पेड मेथड्स की बात करें कि हम कौन-कौन से वो पेड मेथड है जिससे आप LEADS निकाल सकते हैं, एक नहीं दो नहीं बल्कि हज़ारों LEADS हर दिन की, तो उसमें सबसे पहले आ जाता है डी सेवन LEADS फाइंडर। ये बहुत ही सस्ता, आ, सस्ती वेबसाइट है जो आपको विद इन मिनट्स आपको जिस भी तरह की LEADS चाहिए उस तरह की LEADS आपको निकाल के दे देगी और आपको बस पे करना है अपने LEADS के लिए। उसके अलावा आउटस्क्रेपर, आउटस्क्रेपर भी आपका यही काम करता है। उसके अलावा डेटाबेसेस वेबसाइट की हम बात कर ले तो trusted leads I O, zoom info, contact out, Apollo, Lusha, Lemlist, इनको भी आप यूज़ यूज़ कर सकते हो। इसमें से सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो अपोलो है, जिससे आप LEADS निकाल सकते हो और LEADS निकाल के आप COLD EMAIL कर सकते हो। तो अगर हम क्रिएटिव तरीकों की बात करें LEADS निकालने की, तो सबसे क्रिएटिव तरीका फिर आपका आ जाता है कि बहुत सी ऐसी वेबसाइट है जो स्पेसिफिक काइंड ऑफ लिस्टिंग करती है, जैसे क्लच हो गया, तो ये लोकल बिजनेसेस वगैरह की लिस्टिंग नहीं करते हैं। लोकल बिजनेस की लिस्टिंग आपकी येल्प, येलो पेजेस, जिलो, इन सब में आपको मिलता है। और अगर इंडिया की आप LEADS निकालना चाहो तो उसके लिए जस्ट डायल और इंडिया मार्ट से बेटर प्लेस क्या हो सकता है, ठीक है। तो जो क्रिएटिव तरीके हैं, जैसे मान लो आपके जो क्लाइंट्स हैं वो सैस के हैं, तो आपको सैस की LEADS निकालनी है, तो आप क्लच से जाके LEADS निकाल सकते हो, आप प्रोडक्ट हंट से जाके आप LEADS निकाल सकते हो। इसके अलावा अगर आपको और क्रिएटिवली करना है तो आपको सेल्स नेविगेटर का फ्री ट्रायल मिल जाएगा एक महीने के लिए, या फिर आप उसे खरीद भी सकते हो। सेल्स नेविगेटर को यूज़ करके आप अपने टारगेटेड ऑडियंस की लिस्ट बिल्ड कर सकते हो और उसके बाद उसको स्केल लिस्ट या फिर कॉन्टैक्ट आउट प्लगइन के थ्रू आप स्क्रेप कर सकते हो और उसकी ईमेल निकाल के आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा एक ग्रोमी कर, ग्रोमी ऑर्गेनिक करके भी टूल आता है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। और फेसबुक पेजेस का भी आप यूज़ कर सकते हैं। फेसबुक पेजेस को, Instagram पेजेस को स्क्रेप कर सकते हैं आई जी LEADS वेबसाइट से। बाकी आप Facebook page, YouTube, Instagram, TikTok, इन सब चीज़ों को भी स्क्रेप कर सकते हो विद this tool, जिसे हम कहते हैं I G leads dot I O. इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं और ये ऑलमोस्ट हर तरीके से आपकी स्क्रेपिंग में हेल्प कर देगा। स्क्रेपिंग मतलब वही होता है कि आपको सर्च वर्च मारना है और जो भी डेटा आता है उसको, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, और वो सब आप खुद नहीं करते हो, ये सारे टूल ही वो सब काम करते हैं। तो उस, उसका डेटा सारा निकाल के एंड then एक एक्सेल शीट में आपको प्रोवाइड कर देते हैं, जिसमें नाम, ईमेल, कंपनी, सारी चीज़ें, उनका बायो वगैरह सब कुछ लिखा होता है, वेबसाइट, ईमेल सब होता है ए टू जेड। तो इसी को हम स्क्रेपिंग कहते हैं, अगर आपको स्क्रेपिंग का मतलब नहीं पता। अगर हम बात करें कि आपको हायर करना चाहिए किसी बंदे को, किसी LEAD GENERATION वाले बंदे को, तो उसके ऊपर मेरा क्या कहना है, तो ये जो सारे टूल मैंने आपको बताए, एक्सेप्ट फॉर क्रिएटिव मेथड जो मैंने आपको बताई LEADS निकालने की, ये ऑलमोस्ट दुनिया में हर कोई यूज़ करता है। तो सेम LEADS हैं, हर कोई इन्हें पिच कर रहा है। तो आप क्रिएटिवली एक तो ये काम कर सकते हो कि आप उनको जो ईमेल भेजोगे वो इतना बेटर हो कि सामने वाला आपको मना ही ना कर पाए, आपका पोर्टफोलियो इतना अच्छा हो, आपका ईमेल इतना अच्छा हो कि सामने वाले रिप्लाई करे बिना रह ही ना सके। वो आपको करना है, वो हम सीखेंगे नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, नेक्स्ट कोर्स के अंदर। बाकी मैं बात करूँ तो ये जो टूल्स हैं ये सारे पूरी दुनिया यूज़ कर रही है, तो इससे क्लाइंट लाना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है अगर आप क्रिएटिव वर्क नहीं कर रहे हो। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपके जो क्लाइंट है वो ऐसे हैं जो बिल्कुल ही इन सारी टूल्स पे अवेलेबल नहीं है, जिनको किसी को मैन्युअली ही बैठ के ही निकालना पड़ेगा, डेटाबेस से नहीं मिल सकते। तो जैसे इसमें एग्जांपल दे दूँ तो फाइनेंशियल कोच हो गए, डेटिंग कोच हो गए, रिलेशनशिप कोच हो गए, स्पिरिचुअल कोच हो गए, ये सारे लोग आपको इन स्क्रेपिंग प्लगइन्स और डेटाबेसेस में नहीं मिलेंगे, आपको यहाँ पे बिजनेसेस मिलेंगे। तो ये जो बहुत ही नीच्ड और नीच्ड क्लाइंट है, ये अगर आपको इन सब पे नहीं मिलेंगे तो उसके लिए आपको LEAD GENERATION के लिए बंदे को रखना पड़ेगा, उसको ट्रेन करना पड़ेगा कि आप LEADS कैसे निकालते हो, एंड then वो आपके लिए काम कर सकता है और आप उसे मंथली सैलरी पे कर सकते हो। बट अगर आपके जो बिजनेसेस हैं वो बड़े बिजनेस हैं या लोकल बिजनेस, तो आप आराम से डेटाबेस से उनका डेटा निकाल के उनको ईमेल कर सकते हो। और अगर वो भी उसमें भी आपको थोड़ा और नेक्स्ट लेवल पे जाना है तो उसके लिए सेल्स नेविगेटर आपके लिए सही रहेगा। सेल्स नेविगेटर से बहुत अच्छी अच्छी LEADS, बहुत ही हाई क्वालिटी LEADS आपको मिल जाती हैं। बाकी अगर आपको किसी को हायर नहीं करना है, किसी को आपको रखना नहीं है, ट्रेन नहीं करना है, तो आप फाइवर पे जाओगे तो आपको, आपको बस लिखना है लीड जनरेशन सर्विसेज और आपको बहुत सारे ऐसे सेलर्स मिल जाएंगे जो लीड जनरेट करके आपको देंगे। आपको बस उन्हें बताना है क्या आपका क्लाइंट पर्सोना है, किस टाइप के आपको क्लाइंट चाहिए, वो आपको उस तरह के लोगों की LEADS बना के देंगे। हज़ार LEADS बोलो हज़ार बना देंगे, पाँच हज़ार LEADS बोलो पाँच हज़ार LEADS बना देंगे। एंड आप उनको ईमेल करो, क्लाइंट लाओ और उन अपवर्क फाइवर सेलर्स से और ज़्यादा LEADS बनवाओ। तो बाकी अब मैं प्रतीक को बुलाना चाहूँगा आपके सामने, जो आपको बताएंगे बाकी की चीज़ें।
How to build targeted email list, how to find targeted leads for cold emails. इस स्टेज पर पहुंचने से पहले कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके पास होनी चाहिए, कुछ प्री रिक्विजिट्स हैं जो होनी चाहिए, जो क्लियर होनी चाहिए आपके पास, तभी हम COLD EMAIL स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कौन से स्किल है और किस स्किल को आप ट्रेड करने वाले हैं। दूसरा, आपका ऑफर क्या है, किस तरीके से आप अपने प्रोस्पेक्ट्स या फिर अपने क्लाइंट्स के किस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। ये दोनों चीजें बहुत क्लियर होनी चाहिए, तभी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। अगर ये दोनों चीजें क्लियर है तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम लोग अपने टारगेट ऑडियंस को पहचानेंगे और किस तरीके से अपने आईसीपी, आइडियल कस्टमर प्रोफाइल को ढूंढेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर तुम अपने सर्विसेज या फिर अपने स्किल्स को उन लोगों तक पहुंचा रहे हो जिनको उसकी ज़रूरत ही नहीं है या फिर वो कैपेबल एनफ नहीं है जो तुम्हारे स्किल्स को अफोर्ड कर पाए, जो तुम्हारे सर्विसेज को अफोर्ड कर पाए, then it's a complete waste of time and money. So हम लोग हर एक चीज़ एकदम बेस से शुरू करेंगे और एकदम टॉप लेवल तक जाएंगे। स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ नोट डाउन करते जाना। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये एक बेस है, एक फाउंडेशन है COLD EMAIL को स्टार्ट करने का। ये चीज़ अगर क्लियर नहीं है तो तुम कितने भी अच्छे ईमेल्स लिख लो, कितना भी अच्छा कैंपेन शुरू कर लो, तुम्हें रिजल्ट नहीं आएंगे। तो मेक श्योर कि जो जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ पेन एंड कॉपी लेके उसको नोट डाउन करते जाना, ठीक है, और उसको इंप्लीमेंट करना। सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा, उसको इंप्लीमेंट करना हो। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि किस तरीके से हम लोग टारगेट ऑडियंस को ढूंढेंगे अब या फिर अपना आईसीपी, आइडियल कस्टमर प्रोफाइल ढूंढेंगे। सो let's say मैं कंसिडर करता हूं आप YouTube management, social media services, ये सारे यूट्यूब वीडियो एडिटिंग, ये सारी सर्विसेज आप अपने क्लाइंट्स को सेल कर रहे हैं। आप प्रॉपर वीडियो एडिटर हैं, आपको वीडियो एडिटिंग आती है, या फिर आप कोई ग्राफिक डिजाइनर है, आपको थंबनेल्स आता है। प्रोसेस मैं किसी एक स्किल को लेकर बता रहा हूँ, लेकिन ये प्रोसेस सभी डोमेन, सभी स्किल्स के लिए वैलिड रहेगा। सो, ऐसा नहीं है कि अगर मैं वीडियो एडिटिंग, थंबनेल डिजाइनिंग या फिर एड्स के लिए बता रहा हूँ तो ये बाकी सर्विसेज के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ये बिल्कुल भी नहीं। जो भी स्टेप्स मैं बता रहा हूँ ये सभी के लिए एप्लीकेबल है, राइट। सो लेट्स सी। यार देखो, अगर हम लोग यूट्यूब मैनेजमेंट को देखते हैं, आजकल सभी लोग क्रिएटर बनना चाह रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, वो अपने चैनल को ग्रो नहीं करा पा रहे। इतनी ज्यादा कॉम्पिटिशन है, आउट ऑफ द बॉक्स कोई नहीं सोच रहा, सब लोग एक दूसरे को कॉपी कर रहे हैं और वो ग्रो नहीं करा पा रहे। फॉर एग्जाम्पल, आप, आपकी ये सर्विस है कि आप उनके लिए एक अच्छी तरीके से वीडियो एडिट करते हैं, आप उनको बताते हैं किस तरीके से वीडियो को अपलोड करना है, क्या क्या कॉन्टेंट पीसेस होने चाहिए एक वीडियो में, क्या क्या किस तरीके से कंटेंट बना सकते हैं, आप उनको प्रॉपर कंटेंट रिसर्च करके आइडिया दे रहे हैं एंड उनको ग्रो करा रहे हैं। अब ये ग्रोथ स्पेसिफिकली क्रिएटर के लिए भी हो सकती है एंड स्पेसिफिक ब्रांड्स के लिए भी हो सकती है। आपके अलग-अलग ब्रांड्स के लिए भी ये कंप्लीट काम कर सकते हैं, जैसे हम लोग भी करते हैं। तो किस तरीके से हम लोग रिसर्च करते हैं, मैं उस पर ज़्यादा फोकस करूंगा सो that आप लोग ज़्यादा रिलेट कर पाएं। तो जब भी हम लोग किसी भी टारगेट प्रोस्पेक्ट को ईमेल भेजते हैं तो हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि वो हमारे सर्विसेज को अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं। लेट्स से हम लोग फोकस कर रहे हैं कोचेस पर। कोचेस अलग-अलग तरीके के होते हैं, लाइफ कोच होते हैं, बिजनेस कोच होते हैं, फिटनेस कोच होते हैं और भी कई तरीके के कोचेस होते हैं। और उनका जो मेन बिजनेस होता है वो कंसल्टेशन होता है, अलग-अलग सेमिनार्स में जाना होता है और उनके कुछ ना कुछ कोर्सेज होते हैं या फिर उनका कोई मर्चेंडाइज होता है। बहुत अलग-अलग तरीके से वो लोग मोनेटाइज करना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को, राइट। अब मैं इनको आइडियल कस्टमर मानता हूँ। अब समझते हैं कि ये हमारे आइडियल कस्टमर्स क्यों हैं। पहली चीज, ये कोचेज हैं, ये हाईली क्वालिफाइड हैं, ये अगर किसी को कोई चीज सिखा रहे हैं तो डेफिनेटली इन्होंने इन्वेस्ट किया एक अच्छा खासा टाइम वो चीज सीखने पर, ठीक है। और जो वो चार्ज करते हैं अपने कस्टमर से वो डेफिनेटली एक बहुत हाई प्राइस होता है। तो अगर हम लोग उनके ब्रांड को प्रमोट कर पाते हैं, हम लोग उनके कंप्लीट सोशल मीडिया प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज करा पाते हैं सो that उनके पास ज्यादा से ज्यादा LEADS आए और उन LEADS में से कुछ कन्वर्जन्स हो पाए जिसके थ्रू उनका बिजनेस रन हो पाए, तो डेफिनेटली उनको फायदा होगा। और अगर उन्हें फायदा होगा तो डेफिनेटली आप अगर उन्हें काम ये दिला रहे हैं, आप उनकी हेल्प करा रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको भी फायदा होगा। उनको क्लियर आरओआई दिखेगा, उनको क्लियर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिखेगा कि मैं अगर हज़ार डॉलर दे रहा हूँ तो इसके थ्रू मुझे पाँच हज़ार डॉलर का बेनिफिट हो रहा है, मुझे पाँच हज़ार डॉलर तक के क्लाइंट्स मिल रहे हैं, तो डेफिनेटली वो आपको हज़ार डॉलर ईजिली देंगे एंड मोर देन दैट. ये तो मैं बेस प्राइस बता रहा हूँ। सो इस तरीके के कस्टमर्स को हमें ढूंढना है। For example let's go to YouTube. हम लोगों ने सर्च किया कोच, फिल्टर में जाएंगे, फिल्टर में हम लोग सीधे डाल देंगे चैनल। जितने भी कोचेस के चैनल है वो सारे हमारे सामने आ गए। अब इनमें से हम लोग किस तरीके से ढूंढ सकते हैं कि ये हमारे टारगेट आईडी ऑडियंस है या नहीं। Let's say communication coach Alexander Leon, ठीक है, इनको हम लोग अलग से टैब में खोलते हैं और इनके बारे में थोड़ा रिसर्च करते हैं कि ये क्या-क्या है। यार देखो, हमेशा कोशिश करना है कि तुम्हें लीड, जो लीड लिस्ट बनानी है ना, उसको स्ट्रॉन्ग बनाना है, उसको ऐसा बनाना है कि उनमें से ज्यादा से ज्यादा लोग रिप्लाई कर पाए। दो तरीके से लीड बना सकते हैं। अभी मैं पहले तरीके की बात कर रहा हूँ। दूसरा तरीका होता है कि आप किसी टूल के थ्रू लीड एक्सट्रैक्ट कर लो, किसी टूल का, किसी पेड टूल को आप पैसा दो या फिर गूगल सर्च के थ्रू भी LEADS निकालो और बल्क में आप ईमेल कैंपेन चालू करो। अभी हम लोग दूसरे पाथ पर हैं, अभी हम लोग hyper personalised, hyper focused niche को टारगेट कर रहे हैं और उनको अपनी सर्विसेज सेल करेंगे, राइट। तो अब इनके यूट्यूब चैनल पर आए, ठीक है, और इनके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। Welcome, I made a channel to help professionals and emerging leaders increase their impact of impact and lead their teams with excellence through better communication skills, ठीक है। अभी इन्होंने पूरी जर्नी लिख रखी है इनकी। देखो यहाँ पे इनका सबसे पहला बिजनेस तो हमें दिखाई दे दिया कि इनकी एक अकेडमी है, ठीक है। फिर इनका लिंक्डइन अकाउंट भी हमें दिख गया, वेरी गुड। अब इनका ईमेल एड्रेस हमें यहाँ नहीं दिख रहा, ठीक है। सो अब ईमेल एड्रेस कैसे निकाल सकते हैं हम लोग? देयर आर कपल ऑफ वेज। अगर यहाँ से नहीं मिल रहा तो इनके अकेडमी पेज पर जा करके हम लोग अबाउट सेक्शन में, अबाउट सेक्शन अगर इनका है तो let's see let's see let's see, मुझे नहीं दिख रहा कि इनका कोई अबाउट सेक्शन है, नहीं है, चलो कोई बात नहीं। ये है काफी famous, that is for sure, ठीक है। अगर हम लोग अलग से टाइप करके देखें, Alexander Leon academy email communication coach है ना ये, हाँ ये है, ये इनके अबाउट सेक्शन में आप जाओ, अबाउट सेक्शन कॉन्टैक्ट अस भी होना चाहिए। चलो इन्होंने पब्लिकली अपना ईमेल एड्रेस नहीं दिया है, सो इनको पिच करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं चाहूँ तो इनको पिच कर सकता हूँ, और भी तरीके हैं, लेकिन उतने कॉम्प्लेक्स तरीके भी हम लोग अभी नहीं जाते। लेट्स लीव इट, ठीक है, इनको अभी छोड़ते हैं। ये हमारे एक हाई टिकट क्लाइंट हो सकते हैं, लेकिन अभी उस लेवल पे हम लोग नहीं जाते हैं। चलो माइंड वैली कोच को देखते हैं, ये हमारे कोच हैं, इनका पहले देखते हैं ईमेल आईडी है, इनका भी ईमेल आईडी नहीं है सैडली, कोई बात नहीं। अब यहाँ पे देखो यार, ये एक बुक का कॉल का ऑप्शन रखे हैं, ठीक है। ऑल्दो ये इनके बिजनेस के लिए है, लेकिन आइडियली अगर तुम चाहो तो बुक का कॉल करके उसमें डिटेल्स भर के इनको वन टू वन पिच कर सकते हो, ठीक है। ये भी एक ऑप्शन है, लेकिन चूंकि इनका भी ईमेल आईडी नहीं है तो इनको भी हम लोग स्किप करेंगे, ठीक है। हम लोग अभी उनको ढूंढते हैं जिनका ईमेल आईडी मिलता है, मिल जाए आराम से। चलो इनका ईमेल आईडी आईडी अवेलेबल है, ठीक है। अब इनके 16,000 सब्सक्राइबर्स हैं, which is pretty low. 313 videos हैं एंड, uh, इनके, इनके लिंक्डइन को भी हम लोग चेकआउट कर लेते हैं, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स के हैं और इनको हम लोग पिच कर सकते हैं। चलो इनका हम लोग लीड लिस्ट बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? सबसे पहले इनके चैनल को एनालाइज करो। प्लस पॉइंट ये है यूएसए से है ये, ठीक है। तो यूएसए का मार्केट या फिर जो बाहर के टॉप टियर कंट्री थे, USA, UK, Australia, Canada, Dubai even, ठीक है, ये सारे जो टॉप टियर कंट्रीज है ना, इनको तुम हमेशा टारगेट करना। इनके थ्रू जो तुम्हें लीड लिस्ट मिलेगा वो हमेशा हाई पेइंग होगा, क्योंकि इनकी करेंसी इंडिया से स्ट्रांग है, ठीक है। सो उस हिसाब से आपको हमेशा एक ज़्यादा रिटर्न मिलेगा, ठीक है। सो इनके अगर हम लोग यूट्यूब चैनल को देखें तो ये काफ़ी रेगुलरली वीडियोस बना रहे हैं, प्लस पॉइंट, ठीक है। दूसरी चीज़, इनके यूट्यूब वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे, तो ये एक पेन पॉइंट है जो इनका है, ठीक है। सो हम लोग क्या इनको पिच कर सकते हैं, इनके लिए हम लोग एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है, एक सैम्पल वीडियो शुरू में बना सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इनको मेल करो कि I have already made a video for you, if you are interested you can let me know. अब ईमेल का कॉपी कैसे लिखते हैं वो मैं डिस्कस करूंगा, उसके पहले ये समझते हैं कि ये हमारे लिए आइडियल है या नहीं। अब ये देखो इनके सब्सक्राइबर बेस के हिसाब से ये उतने आइडियल नहीं है, लेकिन इनको हम लोग ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। इनके वेबसाइट पे भी अगर हम जाएं तो ठीक है, इनका वेबसाइट ये सिंपल सा लैंडिंग पेज है जो कुछ खास है नहीं, ठीक है। तो इनको हम लोग ईमेल लिख सकते हैं, तो इनका ईमेल आईडी आप यहाँ से कॉपी करेंगे, ये कॉपी किया, सबमिट, चलो सपोर्ट एट ये हो गया, शीट बना लेंगे हम लोग, पहला नेम, ईमेल आईडी।
ईमेल आईडी पे हमने गए, पेस्ट किया गैरी सान, ठीक है, और यहाँ से यूट्यूब का भी लिंक आप कॉपी कर लो, आगे ज़रूरत पड़ सकती है। तो इस तरीके से कर के ये तो हमने पहला किया, ठीक है, इसको कर, अब दूसरे पे जाते हैं हम लोग 126 के, इनको देखते हैं ये क्या कर रहा है, ठीक है। कोच 25 के, अब इनके 126 के सब्सक्राइबर्स हैं, which is good thing. Views भी ठीक ठाक आ रहे हैं, लेकिन इनके थंबनेल्स अच्छे नहीं हैं। अगर आप थंबनेल डिज़ाइनर है तो इसको पिच कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये एक हमारे आइडियल कस्टमर हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि आ, इनके थंबनेल्स अच्छे नहीं हैं तो आप इनको थंबनेल डिज़ाइनिंग पिच कर सकते हो, और इनके सब्सक्राइबर्स भी अच्छे हैं तो ये एक पोजीशन पे हैं कि आपको एक अच्छा अमाउंट पे कर सकते हैं। तो इनको भी आप सेम तरीके से इनका भी ईमेल एक्सट्रैक्ट कर लोगे। एक ऐसा एग्जांपल लेते हैं जिनको हम लोग रिजेक्ट कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल इनके पास गए हम लोग, ठीक है, ये भी एक कोच है, लेकिन इनको हम लोग क्यों रिजेक्ट करेंगे? क्योंकि इनकी लैंग्वेज अलग है, तो इनके ईमेल्स को हम लोग एक्सट्रैक्ट नहीं करेंगे। जितने भी ज़्यादा हाई सब्सक्राइबर वाले हैं ना प्रोफाइल्स, इन सभी को हम लोग टारगेट कर सकते हैं। ये सभी हमारे आइडियल कस्टमर्स हैं और उनको हम लोग टारगेट नहीं करेंगे जो लोग एक्टिव नहीं हैं यूट्यूब पे। फॉर एग्जांपल let's see, अगर 6.1 के सब्सक्राइबर्स हैं इनका, and let's see is okay, he is also available, ठीक है। सो मोस्टली हमारे आ, सारे कोचेस मैं देख पा रहा हूँ कि वीडियोस कंटिन्यूसली डाल रहे हैं, which is a good thing. आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब यार ये देखो कोच श्रेयस, ठीक है, सबसे पहले बात तो ये अभी नए हैं, ठीक है, और इनके वीडियोस पे व्यूज़ भी नहीं आ रहे हैं और ये काफ़ी एक छोटी छोटा चैनल है। सो, इनको अगर आप पिच करोगे ना, ये उस पोजीशन में नहीं है कि आपके प्राइसेस को अफोर्ड कर पाए। तो इस तरीके के जितने चैनल्स होते हैं उनको हम लोग स्किप करेंगे और उनका डेटा नहीं बनाएंगे, ठीक है। सो मैंने एग्जाम्पल दे दिया। तो दो चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की, किस तरीके से हम लोग आईसीपी या फिर आइडियल कस्टमर प्रोफाइल ढूंढते हैं और किस तरीके से अपना टारगेट ऑडियंस चुनते हैं। टारगेट ऑडियंस में एक एग्जांपल लेके हम लोग देखें कि कोचेस को किस तरीके से ढूंढते हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं जो हम ध्यान में रख सकते हैं वाइल सेलेक्टिंग अ नीश, ठीक है। सो कोचेस अगर हम लोग सेलेक्ट किए तो क्या-क्या ध्यान रखें। कोचेस के पास बिजनेस है, कोचेस के पास पैसा हो सकता है, उनके पास आ, सेल करने के लिए एक उनका टैलेंट है। तो किसी भी नीश को अगर आप चूज करो तो उस नीश के बारे में पहली चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि उस नीश में कितने ज्यादा लोग हैं। अब कोचेज एक बहुत बड़ा एक ब्रॉड नीश है, इसमें बहुत सारे अलग-अलग तरीके के कोचेज होते हैं और उसमें भी कई सारे अलग-अलग कंट्रीज में बहुत सारे कोचेज भरे पड़े हैं और आगे संख्या ये बढ़ती जा रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कोई एक माइक्रो नीश में जाते हैं, for example let's say gardening, आप गार्डनिंग वाले लोगों को पिच करना चाहते हो अपनी सर्विसेज, तो गार्डनिंग में उतना you know return investment नहीं है, उसमें आप क्या करेंगे, गार्डनिंग की वीडियोस बना सकते हैं, बहुत सारी गार्डनिंग की वीडियोस यूट्यूब चैनल पे बने हुए हैं। सो वहां पे आप अगर उनको वहां पे आप अपनी सर्विसेज पिच करेंगे तो डेफिनेटली वो इंटरेस्टेड हो सकता है, लेकिन वो आपको कभी भी हाई प्राइस पे नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनकी उतनी इनकम ही नहीं है। अगर वो कहीं और से कमा रहे होंगे तो वो आपको अपने जेब से उनको देना पड़ेगा, ना कि उनको यूट्यूब जो देगा उसमें से वो आपको नहीं दे सकता, राइट। सो ऐसे नीशेस को छोड़ना है। अगर बात करें कि बेस्ट नीशेस कौन से हो सकते हैं जिनको आप टारगेट कर सकते हैं या फिर आपको टारगेट करना चाहिए, तो सबसे पहले तो आता है वो है फाइनेंस, ठीक है। So let's go to YouTube video और फाइनेंस के जो वीडियोस हैं या फिर फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं ना, वो बहुत ज्यादा उनका सीपीसी होता है, वो जो उनका एड रेवेन्यू होता है बहुत हाई होता है। सो, अगर आप फाइनेंस से रिलेटेड लोगों को रीच आउट कर रहे हैं बहुत हाई चांसेस हैं कि आपको वो ज़्यादा पे करेंगे और ज़्यादा टाइम तक टिके रहेंगे क्योंकि उनको रिटर्न दिखाई देगा, ठीक है। तो फाइनेंस से रिलेटेड देखो जितने भी चैनल्स हैं आप उनको है ना जाके स्कैन कर सकते हो। Let's see इनकी क्या है, ऑनेस्ट फाइनेंस 210 के एंड सी अब यहाँ पे देखो जो मैं बोल रहा था, यहाँ पे ये आठ महीनों से वीडियो नहीं बना रहे हैं, ऑल्दो इनकी 210 के सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन इनके वीडियोस रेगुलर नहीं हैं और अगर ये वीडियो वापस बनाना शुरू करते हैं तो इनकी ऑडियंस अब डेड हो रही है धीरे धीरे, तो इनको व्यूज नहीं आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके के चैनल्स को आपको अवॉइड करना है, इस तरीके के चैनल को आपको ईमेल नहीं लिखना है और इस तरीके के चैनल से आपको लीड लिस्ट नहीं बनानी, ठीक है। सो इनको हम लोग स्किप करेंगे। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल पेगलेक फाइनेंस, I not sure ये क्या कर रहे हैं, इनको भी हम लोग कुछ नहीं कर सकते। एक महीने पहले इन्होंने लास्ट वीडियो डाली थी और 2.6 के खाली सब्सक्राइबर्स हैं, तो ऑल्दो ये फाइनेंस के हैं लेकिन हम लोग इनको आउटरीच शुरू में नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग कंप्लीट स्किम कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका मैं बताता हूँ जिस तरीके से आप यूट्यूब चैनल्स को ढूंढ सकते हैं। उस वेबसाइट का नाम है प्लेबोर्ड डॉट को। इस वेबसाइट के थ्रू आप बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स को स्कैन कर सकते हैं, उनको आप ढूंढ सकते हैं। बेसिकली चैनल सर्च पे आप जाओ, चैनल सर्च पे आपने लिखा फाइनेंस, ठीक है। फाइनेंस में फिर आप, आपने सब्सक्राइबर काउंट डाल दिया, for example let's say 50 to 100 के, और भी आप फिल्टर्स लगा सकते हैं, टोटल व्यूज कितने होने चाहिए, है ना, सात दिनों में कितने व्यूज होने चाहिए। तो आप किस टारगेट निश को आप टारगेट करना चाहते हैं वो आपके ऊपर है। आप अगर हाई व्यूअरशिप वाले चैनल्स को टारगेट करना चाहते हैं तो और ज़्यादा हाई व्यूअर्स वाले फिल्टर्स आप लगाएंगे। अगर आप मीडियम वालों को टारगेट करना चाहते हैं जैसे हम लोग अभी कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है वीकली अपलोड। तो वीकली अपलोड हम लोग कोशिश करेंगे कम से कम तीन से पांच वीडियो वाले चैनल्स को हम लोग स्किम करें, ठीक है। और कौन से जगह से आपको आ, लोगों को सर्च करना है वो भी हम लोग यहाँ से फिल्टर आउट कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल यूनाइटेड स्टेट्स, तो अब यूनाइटेड स्टेट्स के फाइनेंस निश वाले फिफ्टी टू हंड्रेड के के बीच के सब्सक्राइबर्स वाले जिनकी वीकली अपडेट तीन से पांच और यूनाइटेड स्टेट्स के हैं, वो सारे चैनल्स हमारे सामने यहाँ नीचे निकल के आ गए और आप यहाँ से डायरेक्टली उनके यूट्यूब चैनल पे जा सकते हैं और उनके ईमेल आईडीज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो एक ये तरीका है। दूसरा तरीका जो मैंने यूट्यूब के सर्च एंड फिल्टर को यूज करके बताया है, दूसरा तरीका ये है। इन दोनों ही के थ्रू आप आप चैनल्स को सर्च कर सकते हैं। और इसमें बस यूट्यूब वाले में दिक्कत ये है कि आप अलग अलग लोकेशन वाइज नहीं कर सकते। अगर आपको यूज करना है तो आप एक फ्री का वीपीएन मैं बता देता हूँ जिसका नाम है प्रोटॉन वीपीएन। प्रोटॉन वीपीएन एक फ्री वीपीएन है कुछ कुछ कंट्रीज के लिए। उस वीपीएन को यूज करके आप अलग अलग कंट्रीज के चैनल्स को निकाल सकते हैं, ठीक है। सो एक वो तरीका है। दूसरा तरीका ये है, इसमें आप लोकेशन वाइज यूट्यूब पे अगर आप सर्च करें तो लोकेशन वाइज आप सर्च नहीं कर सकते, लोकेशन चेंज करने के लिए आपको वीपीएन यूज करना पड़ेगा। और तीसरा तरीका है प्लेबोर्ड। आप प्लेबोर्ड में भी एक ड्रॉबैक, आप एक ईमेल आईडी से एक दिन में बहुत ज्यादा ईमेल आईडीज एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, तो आपको बार बार एक टेम्पररी ईमेल आईडी बनाना पड़ेगा, उसके थ्रू लॉगिन करके आपको ईमेल एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सो थोड़ी मेहनत तो देखो यार करनी पड़ेगी, अगर कुछ अच्छा अचीव करना है ना तो मेहनत करनी पड़ेगी। और अगर आपको ये बोरिंग टास्क लग रहा है तो इसका भी मैं एक ऑल्टरनेट बता दे रहा हूँ कि ये टास्क आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप किसी भी ऐसे इंसान को उठा सकते हैं जो पार्ट टाइम जॉब की तलाश में है या फिर कोई ऐसा कॉलेज स्टूडेंट जो कुछ पार्ट टाइम में काम करना चाहता है, तो उनको आप ये टास्क डेलीगेट कर दो, उनको बोल दो आपकी आप ऐसा ऐसा करो, ठीक है, आपको ये ये प्रोसेस इस तरीके से ईमेल लिस्ट निकालनी है और इसको यूज़ करके आ, आप एक कंप्लीट ईमेल लिस्ट बना लो, आप हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार ईमेल के कुछ एक्स अमाउंट फाइनलाइज करके उसको पे कर दें, ठीक है। तो वो भी खुश, उसके, उसके लिए भी एक एक्स्ट्रा पॉकेट मनी हो गई और वो टाइम वेस्ट करता है, रील्स देखता है, इससे अच्छा यूट्यूब चैनल सर्च कर रहा है, ठीक है। सो आप काम को इस तरीके से चालाकी से डेलीगेट करना भी सीखो, क्योंकि हर एक चीज़ आप खुद नहीं कर सकते, राइट। सो इस तरीके से हम लोग कंप्लीट लीड लिस्ट बिल्ड करेंगे, ठीक है। और बेस्ट नीश में एक नीश तो मैंने फाइनेंस बता दिया, दूसरा है कोचेस, तीसरा टेक। टेक में भी बहुत सारे लोग हैं जिसको अच्छे अच्छे रिव्यूज मिलते हैं, अच्छा अच्छा आई मीन अर्निंग बहुत अच्छी है। और चौथा रियल स्टेट। रियल स्टेट के जितने लोग हैं, रियल स्टेट को आप पिच करो, रियल स्टेट में बहुत अच्छा पैसा है, अगर आप उनको उनके ब्रांडिंग को बना सकते हो और आप डील्स क्लोज करा सकते हो तो वो आपको एक बहुत अच्छा पैसा पे कर सकते हैं, ठीक है। रियल स्टेट है। इसके अलावा और एक और है, वो है फिटनेस, ठीक है। फिटनेस में भी जो हमारे फिटनेस इंडस्ट्री के जितने लोग हैं उस नीश में भी बहुत अच्छा रिटर्न इन्वेस्टमेंट मिलता है अगर वो आपके साथ काम करें और आप अच्छे से अगर आप उनकी हेल्प कर सकते हो तो। ये कुछ नीशेज हैं जिनको आप यूज़ करना, एक नीश को शुरू में टारगेट करना और डीपली जितना ज़्यादा ईमेल लिस्ट निकाल सकते हो उतना निकालो और उनको ईमेल भेजना शुरू करो। ईमेल कैसे भेजते हैं, कैसे लिखते हैं, वो तो मैं आगे आने वाले एपिसोड्स में बहुत डेप्थ में बताऊंगा, बहुत बढ़िया डॉक्यूमेंट दूंगा। आई मीन जो इस वीडियो को पूरा देख रहा है ना, this is pure gold for them, ये कहीं भी नहीं दिखाई दे, कोई भी आपको इतना डेप्थ में नहीं सिखाने वाला। सो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल मिस मत करना। uh, हर एक चीज़ एकदम ट्रांसपेरेंटली हम लोग सिखा रहे हैं, तो इसको पूरा सीखो और समझो, ठीक है। uh, सिर्फ बातें बनाने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ बातें बनाने से बिल्कुल भी काम नहीं चलेगा, कुछ करना है तो कुछ एक्शन लेना पड़ेगा, right. Let's get to the next topic, how to download leads data. देखो यार, ये तो मैंने तरीका बताया मैनुअल ईमेल लिस्ट बन, बनाने का, और ये एक प्योर गोल्ड है, ठीक है। जो तरीका मैं बता रहा हूँ ये एक प्योर गोल्ड है, although it is time taking, इसमें टाइम लगेगा, लेकिन दिस इज प्योर गोल्ड. ये जो बिल्ड कर लेगा ओवर द टाइम और बैक एंड में बिल्ड करता रहेगा ना, ये इतनी बढ़िया डेटा है क्योंकि ये कोई यूज़ नहीं करेगा, ठीक है। ये किसी भी आपको जो LEADS बेचते हैं ना, वहाँ पे ये सारे डेटा नहीं मिलेंगे। यही सबसे बड़ा ड्रॉबैक है किसी भी टूल का, जो LEADS बेचते हैं वो सारे डेटा वो बेच रहे हैं, राइट। सो वो कई लोग खरीद रहे हैं और उन लोगों को कई लोग पिच कर रहे हैं, तो वो बेसिकली आपके ईमेल स्पैम में जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। या फिर वो कन्वर्ट होंगे, इनके चांसेस कम हो जाते हैं। सो ऑल्दो लेकिन ये भी पॉसिबल नहीं है कि आप यूट्यूब के सिर्फ, यूट्यूब पे सिर्फ रिलाई करके, है ना, सिर्फ उन्हीं को अगर आप ईमेल भेजोगे तो आप एक बड़े स्केल पर नहीं कर सकते कि इस काम। अभी जो मैंने बताया ये छोटे स्केल से शुरू करना है, लेकिन इसका रिटर्न बहुत हाई है, return very high, equivalent to अगर आप बल्क में करें तो वो इसके इक्विवेलेंट है। तो LEADS डेटा कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं, एक जो टूल मैंने डिस्कवर किया था वो था मरीन, ठीक है। ये काफ़ी बढ़िया टूल मुझे दिखाई दिया, ठीक है, Marina dot A I, this one. So ये बढ़िया टूल था यार, एंड uh, इसको मैंने परचेज़ भी किया, तो मैं दिखाता हूँ आपको। अगर परचेज़ करना होगा तो आप ऐपसूमो से परचेज़ कर सकते हो, अगर अवेलेबल होगी डील तो। I am not sure whether अभी भी अवेलेबल है या नहीं। तो देखो ये एक वेबसाइट है जिसमें मैंने खरीद रखा है। सो इसमें आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हो। डायरेक्टली हम लोग सर्च कर सकते हैं give me leads for give me leads for real estate agents in USA, ठीक है। सो इसको हम मैं गेट my LEADS करूंगा तो आ, कई सारे LEADS निकल के आ जाएंगे, ठीक है। ऐसे ऐसे मैंने बनाया, let's see क्या होता है। ये लीड लिस्ट बिल्ड कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कई सारे आपको you know कई सारे आपको फिल्टर्स मिल जाते हैं कि कंपनी साइज क्या होना चाहिए, क्या स्टेट सिटी होना चाहिए, क्या इंटेंट होना चाहिए। तो ये सारे ईमेल आईडीज आप मस्त तरीके से पूरा का पूरा लिस्ट मिल जाएगा आपको। This is also very good tool, ठीक है। इसको मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ B to B and lead generation के लिए, तो आप भी यूज़ कर सकते हो, लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो एक ये तरीका है, this is paid tool, ठीक है। सो इनिशियली जो लोग के पास कैपिटल है, जो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, please go ahead with that. जो लोग कोशिश कर रहे हैं एक पहला डील क्लोज करें, कुछ पैसा मिले उसके बाद इन्वेस्ट करें, तो वो लोग पहले मेथड की तरफ जाएंगे जो मैंने अभी सिखाया, राइट। एक और फ्री मेथड मैं बता देता हूँ, गूगल सर्च के थ्रू कैसे LEADS निकाल सकते हैं। This is pure gold यार, मैं क्या क्या बता दे रहा हूँ सभी लोगों को, मैं भी सोच रहा हूँ, राइट। चलो कोई बात नहीं, मेरा एम यही है कि सभी लोग सीखें, ठीक है। अब देखो गूगल आपको फ्री में सारे LEADS दे रहा है, आपको ढूंढना है, लेकिन इसमें बस यही ड्रॉबैक है कि इसमें कई सारा स्क्रेप डेटा भी निकल जाता है, लेकिन उसको हम लोग कैसे वेरीफाई कर सकते हैं वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। Let's say अगर हम लोग को टारगेट करना है रियल स्टेट एजेंट्स, तो रियल स्टेट एजेंट्स हम लोग डालेंगे डबल कोट्स में, ठीक है। कहाँ से सर्च करना है, let's say YouTube से हमें, मे बी let's say LinkedIn से हमें सर्च करना है, लिंक्डइन, उनके ईमेल आईडी में क्या होना चाहिए। Let's say अभी हम लोग जीमेल के ईमेल आईडीज को एक्सट्रैक्ट करते हैं और कौन सी place, let's say let's say New York, चलो बहुत एक्सपेंसिव जगह है, राइट। हमने एंटर प्रेस कर दिया। अब ये देखो यार, ये इतने सारे डेटा आके चिपक गए हमारे यहाँ पे, ठीक है। सो हमने करना है इसे सारा सिलेक्ट और हम लोग करेंगे ईमेल एक्सट्रैक्टर, ठीक है। ईमेल एक्सट्रैक्टिंग टूल पे गए, इसमें हमने पेस्ट किया पूरा टेक्स्ट और एक्सट्रैक्ट। अब ये देखो, ये हमें सारा का सारा रियल स्टेट का डेटा मिल गया जो लोग न्यूयॉर्क में है, है ना कमाल की चीज। इस तरीके से आप अलग-अलग शहर को टारगेट करके एक बढ़िया लीड लिस्ट पंद्रह मिनट के अंदर बना सकते हो फ्री में गूगल के मदद से। कोई बताएगा ये सारी चीजें? मैं बता रहा हूँ यहाँ, ऑल thanks to him भाई, ठीक है। चलो सो, इस तरीके से लिस्ट बना सकते हैं यार। एक ये फ्री तरीका मैं बता दिया हूँ, लेकिन इसमें भी ड्रॉबैक है। इसमें से हो सकता है कई सारे ईमेल्स फेक फेक हो, अवेलेबल ना हो, मे बी डाउनग्रेड हो गए हो, यूज में ना हो। तो इसको चेक करने के लिए अलग टूल हम लोग यूज करते हैं, उसको कहते हैं रियॉन ईमेल वेरीफायर। अब अगेन इसको वही लोग खरीदेंगे जो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं और you know जिनके पास पैसे हैं। सो जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं सिर्फ वही लोग टूल्स में इन्वेस्ट करेंगे, अदरवाइज कंप्लीट फ्री मेथड मैं सभी लोगों को सिखा रहा हूँ, वो शुरू में सभी लोग यूज करेंगे, उससे पहला क्लाइंट क्लोज करेंगे, हम लोगों को बताएंगे कि आप लोगों ने कोर्स किया, ये वीडियो देखी और आपका पहला क्लाइंट क्लोज हुआ, ये मैं कमेंट्स पढ़ूंगा, है ना। तो नीचे आप लोग बताएंगे कि आप लोगों ने क्लाइंट क्लोज किया। अगर मैं इतनी सारी चीज़ें फ्री में सबको बता रहा हूँ तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि रिजल्ट्स आएंगे, और इतनी ट्रांसपेरेंसी के साथ अगर मैं बता रहा हूँ तो डेफिनेटली अगर रिजल्ट नहीं ला रहे हो ना तो तुम लोग यूट्यूब अनइंस्टॉल कर दो, ठीक है। कौन कौन फ्लाई कर रहा है भाई, चलो भाई मान लिया कि मैं इंसान हूँ। अब ये देखो, ये एक लीड लिस्ट वेरीफायर है, इसमें आप ईमेल लिस्ट अपनी लगा दो, वेरीफाई कर लो, पता चल जाएगा कितने फेक हैं कितने क्या हैं। इसको भी आप ऐप सुमो से खरीद सकते हो या फिर नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से परचेस कर सकते हो। लेकिन वही परचेस करेंगे जो लोग स्ट्रांग इनफ हैं अपने ईमेल लिस्ट को लेकर के और जानते हैं कि उनका ईमेल कैंपेन काम करेगा। अदरवाइज स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है फ्री में, वो मैंने सिखाया है। नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है, फ्री एंड पेड बता दिया। पेड में किस तरीके से एक मरीना है और भी कई सारे टूल्स हैं, अपोलो वगैरह हैं। अपोलो मैं अब रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि अपोलो का डेटा बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है, यूज हो चुका है, बहुत लोग यूज़ करते हैं, इसलिए मत यूज़ करना। आ, अभी एट द मोमेंट मरीना मुझे अच्छा लग रहा है, मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मैं रिकमेंड करूँ। अगर आप लोगों को कोई और मिले तो डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हो। Creative ways to find leads, पहला क्रिएटिव वे मैंने बताया कि गूगल का यूज़ करके किस तरीके से आप बना सकते हो अपना एक ईमेल लिस्ट। एक और उसी को थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। अब हम लोग Instagram से निकालेंगे, Instagram पे भी किसी का ईमेल आईडी अवेलेबल नहीं होता है, तो चलो फाइनेंस के Instagram पे let's say again New York itself, why not New York and at Gmail dot com, let's say, let's see what comes. Okay, marketing finance. So यहाँ पे भी बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट दिख रही है मुझे, इनको आप करेंगे select all, select all, select all, select all, यहाँ पे जाएंगे, एक्सट्रैक्ट ईमेल्स करेंगे और ये हमारे पास अगेन लिस्ट आ गई। फाइनेंस वालों लोगों की है, रीच आउट कर सकते हो। अदरवाइज फाइनेंस के लिए मैंने यूट्यूब पे फ्री मेथड बताया, बहुत बढ़िया तरीका है, जाके यूज़ करो। बाकी ये सारी चीज़ें कभी ट्राई करना, ठीक है। ये सारे तो अलग-अलग तरीके मैंने बता ही दिए। सबसे अच्छा तरीका होता है ना कि आप अपने बिजनेस पे काम करो, आप सर्विस डिलीवरेबिलिटी पे काम करिए, आप अपने सर्विस को इम्प्रूव करने पे काम करो, और कोई एक ऐसा इंसान आपको मिल जाए जो ये सारी चीज़ें आप उसको सिखा दो, बैक एंड में वो आपको काम करता रहे और जितने LEADS वो लेके आएगा LEADS पर बेसिस पे उसको आप पे करो, है ना कमाल की चीज़। आपका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, आपका पूरा का पूरा ट्रेनिंग, और वो बंदा ला के दे रहा है, उसको आप सिखा दो, उसको कुछ नहीं करना, उसको बस LEADS ला के देना है। क्लोज आप करोगे पर LEADS के पैसे दे दो, क्लोज करते हो, क्लोज करने पे एक्स्ट्रा कुछ दे दो, वो भी कुछ आपका भी परफॉर्मेंस बेसिस पे बहुत ज़्यादा खर्च नहीं होगा। तो एक अच्छा तरीका है इसको यूज करके आप स्केल कर सकते हो, क्योंकि हर एक बड़े कंपनी में जैसे एक सेल्स डिपार्टमेंट होता है, है ना, एक, एक अलग से एडवर्टीजमेंट डिपार्टमेंट होती है कि वो LEADS लेकर के आएंगे। उसी तरीके से आप एक छोटा एक आदमी का डिपार्टमेंट बना लो, कोई दिक्कत नहीं, जरूरी नहीं दस लोग के, जरूरी नहीं कि दस लोगों का डिपार्टमेंट रहे, राइट। बना दो, शेयर कर दो और मस्त बिजनेस पे काम करो, ग्रोथ स्ट्रैटेजी पे काम करो और बिजनेस बढ़ाओ। I hope कि तुम्हें ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। कोई क्वेश्चन होगा नीचे बताना यार, मैं कोशिश करूंगा कि उन सभी चीजों को एड्रेस करूं, उन सभी चीजों को आंसर करूं। Let's see how it goes. उम्मीद है कि पसंद आया होगा। चलो मिलते हैं, ओवर टू you him भाई।
LEADS निकालना तो आपको समझ में आ गया होगा, बाकी COLD EMAILS कैसे सेटअप करना है, COLD EMAIL टूल को कैसे सेटअप करना है, वो भी हम प्रीवियस वीडियोस में सीख चुके हैं। एंड हमारी गाड़ी रेडी है भागने के लिए, आई I mean mean, सब कुछ तैयार है हमारा COLD EMAIL सेंड करने के लिए। बट अभी भी एक चीज़ है जो कि मिसिंग है और 90% लोग यहीं पे गड़बड़ कर देते हैं, वो है COLD EMAIL लिखना या फिर कॉपी राइटिंग। अगर आपका COLD EMAIL अच्छा नहीं है, कॉपी राइटिंग अच्छी नहीं है, तो भूल जाओ कि सामने वाला आपको रिप्लाई देगा और सारे पैसे आपके गए पानी में। तो आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो COLD EMAIL है वो सबसे बेस्ट हो, सामने वाला से पढ़ के बोले कि ओहो इस बंदे ने एहसान कर दिया मुझको ईमेल करके, एंड ना कि वो ऑफेंड हो जाए और आपको रिपोर्ट स्पैम कर दे। तो जो COLD EMAIL की कॉपी राइटिंग होती है वो उतनी ही इंपॉर्टेंट होती है जितने की खाने में सही से मसाला डालना। अगर आपने मसाला गलत तरीके से डाला या नहीं डाला तो क्या होगा, आपको खाना पसंद नहीं आएगा, चाहे खाना कितना भी अच्छा, कितनी मेहनत से बनाया हुआ हो। तो इसीलिए जो हमारी COLD EMAIL की कॉपी होती है वो इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसके लिए आपको आना चाहिए ईमेल लिखना और कॉपी राइटिंग, ताकि आप जो COLD EMAILs भेजो उसके रिप्लाई आ सकें। और यही हम सीखने वाले हैं इस FREE COLD EMAIL COURSE के नेक्स्ट चैप्टर में, जिसे आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं।